नमस्कार, स्वागत अभिनंदन। 23 मई को मंगल करेंगे शुक्र की ताजपोशी, छह राशि के फिरेंगे दिन। बड़ा twist जीवन में देखने को मिलेगा। शुक्र दैत्य गुरु, स्त्री के कारक, सौंदर्य प्रसारण के कारक, आभूषण काम वासना के कारक, कामेच्छा के कारक, धन के कारक, सांसारिक सुख प्रदान करने वाले ग्रह। लड़के की Kundli में वैवाहिक जीवन के कारक ग्रह शुक्र, व्यापार का, काव्य कला का, संगीत का, गायन का, नृत्य का, गृहस्थ सुख का, काव्य शक्ति का और डायमंड का, रेशमी वस्त्र का, सफ़ेद चीज़ों का, मदिरा का, भोग विलासिता का, जल का, श्रृंगार का, चावल का, चीनी का, दूध का, ऐसी तमाम चीज़ों का कारक ग्रह। अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रह जिसका प्रभाव आपके और हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। यदि शुक्र ना होता तो बहुत कुछ हमारे हाथों से निकल जाता, बहुत कुछ हमसे छिन जाता, क्योंकि ये ग्रह है जो दो लोगों को आपस में जोड़ करके रखता है। यदि ये शुक्र ना होता तो प्रेम का भाव ना होता। इसीलिए आगे की पीढ़ियों को बढ़ाने के लिए, जनरेशन को बढ़ाने के लिए शुक्र का बहुत बड़ा रोल होता है। और जिसका शुक्र कमजोर हो गया तो समझ लीजिए उनको दाम्पत्य सुख में भी दिक्कत रहती है, लाइफ को आगे चलाने में भी कष्ट होता है, ऐसी ग्रह गति का भी सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, शुक्र राशि परिवर्तन 23 मई रात को आठ बज के छब्बीस मिनट पर होगा और बड़ा twist क्या आएगा वो मैं अभी वीडियो में आपको कुछ टाइम में बता दूंगा। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपसे निवेदन करता हूं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, अपना स्नेह इसी प्रकार से हमें देते रहें। दोस्तों, पहले तो उन छह राशियों की बात कर लेता हूं जिनके लिए शुक्र का फल सामान्य रहेगा, और फिर बात करेंगे उन छह राशियों की जिनके वारे न्यारे होंगे, जिनके दिन पूर्ण रूप से फिर जाएंगे। एक चीज और बताना चाहता हूं, शुक्र की और राहु की युति बनेगी। यह युति बड़ी अच्छी होती है, महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि दो ग्रह एक दूसरे के संपर्क में, शुक्र के संपर्क में राहु आ रहे हैं। और इसका दूसरे मायने ये हैं कि राहु अकस्मात लाभ दे देता है और शुक्र के साथ रहेगा, धन के कारक के साथ में रहेगा, तो अकस्मात पैसा मिलने का एक योग बनाएगा।
तो आइए पहले दोनों राशियों की बात करें जिनके लिए सामान्य फल की कल्पना करी जाएगी। वृषभ राशि से शुरुआत करता हूं। जितने भी जातक हम मुझे वृषभ के सुन रहे हैं, आपके लिए जो ग्रहों का ट्रांजिट रहेगा, इस ट्रांजिट के अनुसार आपकी राशि के स्वामी शुक्र ही बनते हैं और इनका परिवर्तन हो रहा है बारहवें भाव में, भोग विलासिता के घर में, राहु के साथ में हो रहा है। आपको धन का लेन देन सोच समझ के करना और भोग विलासिता से दूरी बना करके रखनी है। अनजान व अपरिचित लोगों से मित्रता नहीं करनी है। रोगेश शुक्र है तो ये स्वास्थ्य को कष्ट दे सकता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। अब मैं आपसे बात करूंगा नेक्स्ट राशि की। राशि का नाम रहेगा सिंह। आपके लिए मैं ये कहना चाहता हूं कि शुक्र का परिवर्तन आपके भाग्य स्थान पर हो रहा है और अष्टम से निकल रहे हैं। ये एक अच्छी बात है कि किसी ग्रह का अष्टम से निकल जाना, भाग्य में आ जाना और भाग्य में भी राहु के साथ में रहना, तो धन लाभ के लिए तो ये स्थिति बहुत सुंदर है, इसमें कोई दो मत नहीं है। पर क्योंकि आपकी राशि के स्वामी सूर्य हैं और सूर्य के शुक्र के साथ शत्रुता होने के कारण ये बहुत ज़्यादा अच्छा लाभ नहीं दे पाते। पर यहाँ आर्थिक रूप से समृद्ध ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि पिछले एक महीने से लगभग ये अष्टम भाव में चल रहे थे और यहाँ तो ये ज़्यादा नुकसान की स्थिति में थे। तो कहा जा सकता है कि सिंह राशि वालों को भाग्य के अनुरूप कोई विशेष लाभ प्राप्त होगा। अब आपसे बात करते हैं नेक्स्ट राशि की और नाम रहेगा कन्या। कन्या के दर्शकों, आपके लिए आपकी राशि के स्वामी बुध ग्रह हैं और बुध देव अष्टम भाव में रहेंगे। ये शुक्र ग्रह अष्टम भाव में रहेंगे राहु के साथ। भाग्येश का अपनी राशि से बारहवें में जाना धन हानि कराता है और बीमारी पे पैसा खर्च कराता है। और धन का भी स्वामी शुक्र है और वो भी अष्टम में चला गया, तो ऐसे में पैसा व्यर्थ होता है, इस बात का ध्यान रखना है। शनि भी छठे में चल रहे हैं, तो यहाँ जो परिस्थितियां रहेंगी बहुत ज़्यादा अनुकूल वाली नहीं दिखाई देती। 18 जून तक इस प्रकार का ग्रह गोचर देखने को मिलेगा, जिसकी शुरुआत 23 मई रात को 8:30 बजे से लगभग हो जाएगी।
अब मैं आपसे बात करता हूं नेक्स्ट राशि की, और राशि का नाम रहेगा वृश्चिक। जितने भी जातक मुझे अभी वृश्चिक के सुन रहे हैं, आपकी ग्रह गति के अनुसार आपकी राशि की जो लॉर्डशिप आ जाती है वो मंगल ग्रह के पास है और मंगल गुरु के साथ में बैठे हुए हैं और वह भी पंचम भाव में, तो स्थिति तो मजबूत है, इसमें कोई दो मत नहीं है। पर शुक्र छठे में चले जाएंगे रोग स्थान पर राहु के साथ। शुक्र राहु की युति अच्छी नहीं होती। खर्च का स्वामी छठे भाव में रहेगा। मैरिज लाइफ का लॉर्ड शुक्र वो अपनी राशि से बारहवें में रहेगा। तो यहाँ पर बीमारियों पर पैसा खर्च होना, पेट से संबंधित विकार होना और स्त्री पक्ष से हानि होना, इस बात का ध्यान रखते हुए आपको चलना चाहिए, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा। तो ये बात हुई वृश्चिक राशि की। अब आपसे बात करते हैं नेक्स्ट राशि, और वह रहेगी कुंभ। जितने भी कुंभ के दर्शक मुझे अभी सुन रहे हैं, आपके लिए जो गोचरीय प्रभाव रहेगा उसके अनुसार शुक्र ग्रह का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। परंतु तीसरे भाव में है राहु के साथ। मित्रों का, सगे संबंधियों का, खास लोगों का तो सहयोग मिलेगा। फिल्म लाइन से जुड़े लोगों के लिए भी अच्छा रहेगा, पर कोई बहुत ज़्यादा विशेष लाभदायक स्थिति में नहीं है। हाँ, ये है कि भाग्य की हानि नहीं होने देंगे, कोई बड़ा कष्ट आपको नहीं होने देंगे, क्योंकि भाग्य स्थान को सप्तम दृष्टि से शुक्र ग्रह स्वयं देखेंगे अपनी ही राशि को, तो भाग्य को प्रोटेक्ट करेंगे। ये एक प्लस पॉइंट आपके लिए नजर आता है। अब मैं आपसे बात करता हूं नेक्स्ट राशि, और वह रहेगी मीन। जितने भी मीन के जातक मुझे भी सुन रहे हैं, आपकी राशि के स्वामी बनते हैं देवगुरु बृहस्पति। बहुत मजबूत पावरफुल स्थिति में है। शुक्र पैसे पर आकर के बैठ चुके हैं राहु के साथ, तो आपको कुछ अकस्मात धन लाभ होगा, ऐसा योग आपकी राशि में बन रहा है। परंतु तीसरे भाव के और अष्टम भाव के स्वामी भी शुक्र हैं। स्वास्थ्य पीड़ादायक हो जाएंगे, शुगर डिस्टर्ब होगी, किडनी लीवर से संबंधित विकार, चेहरे की खूबसूरती पर कोई दाग लगना, कोई धब्बा लगना, ऐसा एक योग भी यहाँ पर बनेगा, इस बात का भी ध्यान रखना होगा। तो ये तो है वो छह राशियां जिनके लिए फल एवरेज रहेगा। अब मैं बात करता हूं उन राशियों की जिनके लिए सर्व, सबसे सर्वश्रेष्ठ श्रेणी का फल रहेगा। तो सबसे पहले बात करेंगे मिथुन राशि की। मिथुन के जातकों, आपके लिए लाभ स्थान पर शुक्र और राहु रहेंगे।
और शुक्र पंचमेश होकर के लाभ स्थान पर रहेंगे। ये एक बहुत अच्छा योग है आपको प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, व्यापारियों के लिए लाभ के लिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो भी लोग करते हैं, हॉस्पिटैलिटी लाइन में है, कंस्ट्रक्शन में है, उनके लिए बहुत अच्छा है। और काफ़ी ज़बरदस्त धन धान्य की वृद्धि आपकी राशि में मुझे नज़र आती है, ये मैं आपको कहना चाहता हूँ। तो आपको गोचरीय प्रभाव शुभ रूप में प्राप्त होगा मिथुन राशि को। नेक्स्ट जो राशि रहेगी वो है तुला। तुला के दर्शकों से मैं ये कहना चाहता हूं कि आपका जो गोचरीय प्रभाव है उसके अनुसार सप्तम भाव पर शुक्र कारक स्थान में आ रहे हैं राहु के साथ में, और स्वयं सप्तम दृष्टि से आप ही की तुला राशि को देखेंगे तो ज़बरदस्त मान सम्मान में वृद्धि होगी। और जो भी निजी जीवन में कष्ट चल रहा है, परेशानियां चल रही थी पिछले एक महीने से, वो दूर होंगी। आपकी दैनिक आय बढ़ेगी, आपके कोई व्यापारिक एग्रीमेंट होंगे, आपको शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी, भाई बहन का सुख प्राप्त होगा और कुल मिलाकर के यहाँ पर पॉजिटिविटी आपके जीवन में देखने को मिलेगी। तो ये है यहाँ पर तुला राशि का ग्रह गोचर जो काफ़ी पॉजिटिव दिखाई देता है, आपसे कहना चाहूँगा। इसके बाद जो नेक्स्ट राशि रहेगी उसका नाम है धनु। धनु के दर्शकों, आपके लिए जो ये मंगल ताजपोशी कर रहे हैं शुक्र की, ये हो रही है पंचम भाव पर। शुक्र मंगल के घर में पंचम भाव में आएंगे, राहु के साथ आएंगे, सप्तम दृष्टि से भाग्य ये लाभ स्थान को देखेंगे और स्वयं उधर बैठे हैं तो कुछ अकस्मात धन लाभ के योग बनेंगे। और गुरु का हंस नाम का महापुरुष राजयोग बना हुआ है और मंगल भी गुरु के साथ बैठे हैं, तो कोई अहित वाली स्थिति नहीं दिखाई देती, पॉजिटिव है। ग्रहों का गोचर आपके लिए काफ़ी फेवरेबल दिखाई पड़ता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट राशि की, और वह रहेगी मकर। मकर के दर्शकों, आपका जो गोचरीय प्रभाव रहेगा उसके अनुसार मैं ये कहना चाहता हूं कि केंद्र में शुक्र आ जाएंगे और जॉब को देखेंगे। जॉब के लिए बहुत अच्छा है, संतान के लिए अच्छा है, कुछ शेयर मार्केट लॉटरी से जुड़े लोगों के लिए अच्छा और प्रॉपर्टी कंसल्टेंट जो है उनके लिए अच्छा है। इस प्रकार का ग्रह गोचर दिखाई देता है, लाभप्रद है। मकर राशि काफ़ी पॉजिटिव यहाँ पर रहेगी। केंद्र में कोई भी शुभ ग्रह नहीं चल रहा था, अब शुक्र आ जाएंगे तो केंद्र को बल मिलेगा और केंद्र त्रिकोण राजयोग बना करके आएंगे तो भी आपके लिए काफ़ी कुछ अच्छा यहाँ पर प्राप्त होगा। नेक्स्ट जो राशि रहेगी उसका नाम है मेष। तो मेष के दर्शकों, आपका जो गोचरीय प्रभाव रहेगा उसके अनुसार सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि स्वयं आपकी राशि में शुक्र राहु रहेंगे, आपके लिए धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे और कोई अच्छी जगह आपका रिश्ता तय हो सकता है। साझेदार से लाभ मिलेगा, इनकम में बढ़ोतरी होगी, ऐसा गोचरीय प्रभाव दिखाई देता है। कोई वाद विवाद मुकदमे से आपको मुक्ति मिलेगी, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। पति पत्नी के बीच में जो संबंध खराब चल रहे हैं वो भी सुधरेंगे, उनमें भी अच्छा फल देखने को मिलेगा। ऐसा ग्रह गोचर रहेगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो डिस्प्ले में राशि अभी आई है ये कुंभ की आ गई है, परंतु जो हम फल बता रहे हैं वो मेष का बता रहे हैं, इसलिए इसको हमने करेक्ट करके अभी डिस्प्ले में मेष डाल भी दिया है। तो आप ये ना समझें कि कुंभ का बता रहे हैं, कुंभ का फल हम एवरेज में बता चुके हैं पहली छः राशियों में, और अभी जो मैं आपसे चर्चा कर रहा था वो मेष की कर रहा था। अब मैं आपसे बात करूंगा अंतिम राशि और महत्वपूर्ण राशि जिसका नाम है कर्क। कर्क के दर्शकों, आपका जो ग्रह गोचर रहेगा उसके अनुसार कैरियर के घर में शुक्र राहु की युति रहना कैरियर के दृष्टिकोण से बहुत अच्छी रहती है और इनफैक्ट सुख साधनों के घर पर शुक्र की सप्तम दृष्टि जा रही है अपनी ही राशि पर, तो आपको भूमि से, सवारी से, सुख से, मित्र बंधुओं से, गृह खेत से, इन सब चीज़ों से काफ़ी अच्छा लाभ प्राप्त होगा। ऐसा एक ग्रह गोचर आपकी राशि में बन रहा है, शुभ रूप में बन रहा है, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा। अगर आप भी अपनी Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ या रत्न लेना चाहते हैं तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में उपस्थित होऊंगा। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए एक खुशखबरी, ज्योतिष आचार्य Manvender Rawat जी 26 से 31 मई मुंबई में रहेंगे। Kundli दिखाने, पूजा पाठ व रत्नों के लिए संपर्क करें nine eight double nine triple eight four double three, seven zero double one eight zero five four six one. प्रिय दर्शकों, आप सभी के लिए एक खुशखबरी, ज्योतिष।